The master Prakash classes YouTube channel आप सभी लोगों का स्वागत करता है। इस वीडियो लेक्चर के माध्यम से हम लोग उत्तर प्रदेश राजस्व लेखपाल के लिए सामान्य ज्ञान के टोटल 25 प्रश्नों का प्रैक्टिस सेट सॉल्व करने वाले हैं। लेकिन प्रैक्टिस सेट लगाने से पहले आप सभी लोगों से कुछ महत्वपूर्ण बातें करना आवश्यक है। जैसा कि आप सभी लोगों को पता है, यह लेखपाल जो भर्ती है ये 2-3 सालों के इंतजार के बाद आई है, इसलिए इस अवसर को हमें जाने नहीं देना है। हमें अपनी तैयारी को इस प्रकार से करना है कि कोई कोर कसर बाकी ना रह जाए। अगर आप सभी लोग अपनी तैयारी के लिए कोई बुक खरीदने की सोच रहे हैं तो चक्षु पब्लिकेशन आपकी सारी ज़रूरतों को पूरा करता है। चक्षु पब्लिकेशन एक प्रतिष्ठित ब्रांड है। इन्होंने लेखपाल भर्ती के लिए स्पेशल किताबें निकाली हैं, जिसमें आप सामने देख सकते हैं इनकी जो बुक है ग्राम समाज के लिए भी बुक है, और ये आपका प्रैक्टिस सेट है, और जो आपका संपूर्ण सिलेबस है जिसमें आपका गणित है, सामान्य ज्ञान है, हिंदी है और ग्राम समाज और विकास, ये पूरी चीज़ों को ये वाली बुक तीसरी बुक कवर करती है। तो इस प्रकार अगर आप लेखपाल भर्ती के लिए किसी बुक के बारे में सोच रहे हैं तो चक्षु पब्लिकेशन एक अच्छा विकल्प हो सकता है। ये आपकी सारी ज़रूरतों को पूरी करता है। आप अपने नज़दीकी बुक स्टोर से चक्षु पब्लिकेशन की किताबों को खरीद सकते हैं। यह एक प्रतिष्ठित ब्रांड है और इनके द्वारा एक अच्छा मटेरियल दिया गया है लेखपाल भर्ती के लिए। जैसा कि हम लोग अगर ग्राम समाज की इनकी बुक देखेंगे तो उन्होंने लगभग लगभग पूरा सिलेबस कवर किया है। उनके बुक की सबसे अच्छी बात यह है कि ये इनकी बुक की स्टार्टिंग में है। इनके बुक की सबसे अच्छी बात यह है कि ये जो कोई टॉपिक यहाँ पर आप पढ़ रहे हैं उसके जो वन लाइनर प्रश्न हैं उनको आप उसी टॉपिक के अंत में देख सकते हैं। जैसे कि अगर हम लोग यहाँ पर देखें, ये पहला टॉपिक इनका स्टार्ट होता है, उत्तर प्रदेश राजस्व विभाग के बारे में सारी चीज़ें बताई गई हैं। अब इससे संबंधित जो भी आपके वन लाइनर प्रश्न बनेंगे, छोटे-छोटे प्रश्न बनेंगे, वो सारी चीज़ें आप यहाँ पर नीचे देख सकते हैं कि इनके कौन-कौन से प्रश्न बन रहे हैं। ठीक है, ये देखिए यहाँ पर पूरा टॉपिक खत्म हो जाता है और पूरे टॉपिक को उन्होंने वन लाइनर के रूप में कवर कर लिया है। तो अगर आप वन लाइनर प्रश्न भी पढ़ लेंगे तो भी आपके लिए बहुत ज़्यादा उपयोगी रहेगा। तो अपने नज़दीकी बुक स्टोर से अगर आप कोई बुक खरीदना चाहते हैं तो चक्षु पब्लिकेशन एक अच्छा विकल्प हो सकता है, आप वहाँ से खरीद सकते हैं। तो चलिए, ये तो हो गया कुछ काम की बातें। आप अपने प्रैक्टिस सेट को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं प्रैक्टिस सेट का अपना पहला प्रश्न।
चलते हैं प्रैक्टिस सेट के पहले प्रश्न की तरफ। तो पहले प्रश्न में पूछा गया है कि शतपथ ब्राह्मण और तैत्तिरीय ब्राह्मण किस वेद के ब्राह्मण मूल पाठ कहलाते हैं। ऑप्शन आपके स्क्रीन पे चारों दिख रहा होगा। आप लोग कमेंट करके अपने उत्तर को कमेंट बॉक्स में लिखते रहें, जिससे कि आप लोग को आंसर याद होता चले। तो चलिए देखते हैं इस प्रश्न का आंसर जो सही होगा वो ऑप्शन नंबर डी आपका यजुर्वेद बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा इस प्रश्न का। ठीक, चलिए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ेंगे। अगले प्रश्न में है मोहम्मद गोरी किस वर्ष पृथ्वी तृतीय पृथ्वीराज तृतीय से पराजित हुआ था।
तो इसका ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। ग्यारह सौ इक्यानवे में जो तराइन की पहली लड़ाई लड़ी गई थी उसमें मोहम्मद गोरी पृथ्वीराज तृतीय से पराजित हुआ था। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल राइट आंसर होगा। अगला प्रश्न है, किन्होंने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को सिपाही विद्रोह नहीं कहा है? इस प्रश्न में ये पूछा गया है। आप लोग कमेंट करके अपना आंसर कमेंट बॉक्स में लिखें जिससे कि आंसर याद होता चले। तो इसका ऑप्शन बी कार्ल मार्क्स द्वारा ये कहा गया है कि अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को सिपाही विद्रोह नहीं कहा गया। ठीक, ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर होगा। इसी के साथ अगले प्रश्न को लेते हैं। तो अगले प्रश्न में है, डिस्कवरी ऑफ इंडिया पुस्तक के लेखक कौन हैं? अच्छा प्रश्न है, जवाहरलाल नेहरू के द्वारा डिस्कवरी ऑफ इंडिया को लिखा गया है। ठीक, बी ऑप्शन इसका राइट आंसर होगा। लेकिन बात करते हैं वहीं पे पहले ऑप्शन जो महात्मा गांधी के द्वारा लिखी गई है, तो इनके द्वारा हिंद स्वराज पुस्तक लिखी गई है। और अगला बाल गंगाधर तिलक के द्वारा गीता रहस्य को लिखा गया है। सुभाष चंद्र बोस के द्वारा इंडी, इंडियन स्ट्रगल को लिखा गया है, भी ध्यान रखिएगा। इसी के साथ लेते हैं अगले प्रश्न को। अगला प्रश्न में है, हेमिस गोम्पा नामक मठ कहाँ पर स्थित है? तो हेमिस गोम-, गोम्फा जो मठ है ये लद्दाख में स्थित है और हेमिस राष्ट्रीय उद्यान भी जो स्थित है वो लद्दाख में ही स्थित है, ये भी ध्यान रखिएगा। तो यहाँ पे लद्दाख ऑप्शन नंबर डी जो है बिल्कुल राइट आंसर होगा इस प्रश्न का। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ेंगे और अगले प्रश्न में है, चमेरा बांध किस नदी पर बनाया गया है? सतलुज, रावी, ब्यास या चिनाब? चमेरा बांध हिमाचल, हिमाचल प्रदेश में स्थित है और इसे रावी नदी पर बनाया गया है। तो बी ऑप्शन रावी नदी बिल्कुल राइट आंसर होगा इसका। अगला प्रश्न है, मोनोजाइट किसका अयस्क है? तो इसका ये थोरियम ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, जो कि मोनोजाइट का अयस्क होगा। और अगर बात करते हैं इसके मिलने की, तो ये केरल के मालाबार में के समुद्री तट में सबसे अधिक मात्रा में पाया जाता है। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल राइट आंसर होगा आपका। इसी के साथ लेंगे अगले प्रश्न को। अगला प्रश्न है, रोहतांग दर्रा भारत के किस राज्य में स्थित है? तो रोहतांग दर्रा जो स्थित है ये हिमाचल प्रदेश में स्थित है। ऑप्शन नंबर पहला ही रोह जो है हिमाचल प्रदेश बिल्कुल राइट आंसर होगा। इसी के साथ लेंगे अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। तो अगला प्रश्न है, कौन सा यूरोपीय देश है एक? बुल्गारिया, सूडान, बेनिन या घाना। एक यूरोपीय देश बताना है जो यूरोप में आते हैं।
तो ये पहला ऑप्शन जो बुल्गारिया लिखा गया है ये यूरोप का देश है। ऑप्शन नंबर पहला बिल्कुल राइट आंसर होगा। और इसकी राजधानी की बात करते हैं बुल्गारिया की, तो इसकी राजधानी सोफिया है। ठीक, चलिए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ेंगे। अगला प्रश्न है, सबसे अधिक चमकीला ग्रह कौन सा है? तो सबसे चमकीले ग्रह की बात करते हैं तो शुक्र ग्रह जो है ये आपका, ये ग्रह जो है शुक्र, ये सबसे चमकीला ग्रह के रूप में जाना जाता है। ऑप्शन नंबर पहला इसका राइट आंसर हो जाएगा। और इसी शुक्र ग्रह को सांझ का तारा, भोर का तारा भी कहा जाता है। ठीक, तो ऑप्शन नंबर आपका पहला ही राइट आंसर होगा। अगला प्रश्न है, भारत के संविधान के किस के अनुसार राष्ट्रपति के पास अध्यादेश जारी करने की शक्ति है? तो अनुच्छेद पूछा गया है, कौन सा अनुच्छेद है जिसमें राष्ट्रपति के द्वारा अध्यादेश जारी किया जा सकता है? तो राष्ट्रपति के द्वारा जो अध्यादेश जारी किया जाता है वो अनुच्छेद 123 के माध्यम से, यानी अनुच्छेद 123 के द्वारा अध्यादेश जारी किया जाता है। ऑप्शन नंबर पहला इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक, याद करिएगा, पहले ही ऑप्शन सही हो जाएगा इसके। इसी के साथ बढ़ेंगे अगले प्रश्न पे। अगला प्रश्न है, केंद्रीय सतर्कता आयुक्त अपने पद पर बना रह सकता है, तो कितने वर्ष तक रह सकता है और कितने वर्ष उसकी जो है समय सीमा होती है? तो इस प्रश्न का जो ऑप्शन सही होगा आपका डी ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। चार वर्ष या पैंसठ वर्ष की आयु तक होने तक वो अपने पद पर बना रह सकता है। ठीक, तो इसका ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल राइट आंसर होगा। इसी के साथ अगले प्रश्न की तरफ बढ़ेंगे तो अगले प्रश्न में है, भारत में पंचायती राज स्थापित करने वाले प्रथम दो राज्य कौन से थे? पहला राज्य तो आप लोग को मालूम ही होगा कि राजस्थान का नागौर है, तो राजस्थान को देख लेते हैं। राजस्थान तो तीन चारों ऑप्शन में है। दूसरा राज्य कौन सा होगा? तो दूसरा आपका आंध्र प्रदेश हो जाएगा, यानी कि सी ऑप्शन आपका राजस्थान और आंध्र प्रदेश दोनों राज्य सबसे पहले जो है पंचायती राज को स्थापित किए थे। ऑप्शन नंबर सी इस प्रश्न का राइट आंसर है। अगला प्रश्न लेते हैं और अगले प्रश्न में है, पूर्ति अपनी मांग का सृजन स्वयं करती है। ये एक कथन है और ये कथन जो है किसके द्वारा कहा गया है? कीन्स को द्वारा, मार्शल के द्वारा या रॉबर्टसन के द्वारा या जे जेबीसी के द्वारा?
तो 64 का ऑप्शन नंबर जो सही होगा वो डी ऑप्शन आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। जे बी से के अनुसार ये कथन को कहा गया है जो कि पूर्ति अपनी मांग का सृजन स्वयं करती है। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे राइट आंसर होगा। अगला प्रश्न लेते हैं, पास्कल किसका इकाई है? आर्द्रता की, दाब की, वर्षा की या तापमान की? अच्छा प्रश्न है। तो ये पास्कल जो होता है, ये प्रश्न है, ये दाब की इकाई होती है। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल राइट आंसर होगा इस प्रश्न का। इसी के साथ बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ और अगले प्रश्न में है प्रकाश वोल्टीय सेल क्या होता है? तो ये सौर सेल एक सौर सेल है। ऑप्शन नंबर पहला ही इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसी के साथ बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ। अगले प्रश्न में है कार्बन का वह प्रारूप जो विद्युत व ऊष्मा का सुचालक है तथा उत्तम ल्यूब्रिकेंट है, तो ये ग्रेफाइट है। ठीक, ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल राइट आंसर होगा। इसी के साथ अगला प्रश्न है, यदि माता पिता में रक्त समूह ए इंटू ए हो तो बच्चों में संभावित रक्त समूह क्या होगा? मतलब सेम सेम अगर दोनों माता और पिता का रक्त समूह सेम सेम है तो जो बच्चों में रक्त समूह स्थानांतरित होगा वो किस प्रकार का हो सकता है, ये बताना है। तो बच्चों में या तो ए हो सकता है या तो ओ हो सकता है। ऑप्शन नंबर डी इस प्रश्न का राइट आंसर होगा। इसी के साथ बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ और अगले प्रश्न में कहा गया है कि ताप या ज्वर जो है को कम करने के लिए कौन सी दवा का इस्तेमाल होता है? तो इसमें जो दवा का प्रयोग किया जाता है एंटीपायरेटिक्स का दवा, एंटीपायरेटिक्स दवा नामक को यूज किया जाता है। ऑप्शन नंबर सी इस प्रश्न का राइट आंसर है। अगले प्रश्न की तरफ पढ़ेंगे। अगला प्रश्न है, खतरनाक कचरों में पाए जाने वाले दो रासायनिक पदार्थों के प्रत्यक्ष प्रभाव में प्रभाव के फलस्वरूप मृत्यु हो जाती है, वे दो पदार्थ कौन से हैं? तो इसमें साइनाइड तो है ही, जानते ही हैं, दूसरा मरकरी है। ठीक, तो ऑप्शन नंबर सी मरकरी और साइनाइड ये दो पदार्थ हैं जो कचरे में पाए जाते हैं जिससे मृत्यु भी हो सकती है। ठीक, तो ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल राइट आंसर है। अगला प्रश्न है, 2 से 4 सितंबर 2021 के मध्य दक्षिण चीन सागर में भारत ने किस देश के साथ द्विपक्षीय नौसेना अभ्यास संपन्न किया? चीन है, इंडोनेशिया है, सिंगापुर है या मलेशिया है?
तो इसमें ये सिंगापुर के साथ नौसेना अभ्यास शुरू किया था। ऑप्शन नंबर सी जो है आपका राइट आंसर होगा सिंगापुर। अगला प्रश्न है, एक से ग्यारह सितंबर 2021 के बीच अठहत्तरवां वेनिस अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव का आयोजन जो है वेनिस शहर में किया गया है। इटली में किस शहर में जो है इटली में किया गया है। इसमें किस फिल्म को सब सर्वश्रेष्ठ फिल्म के लिए गोल्डन लायन पुरस्कार दिया गया है? सेवेंटी टू का कौन सा ऑप्शन सही होगा? जोकर है, फ्रोजन टू है, या फिर हैपनिंग है, या द लायन किंग है? तो सेवेंटी टू का ऑप्शन नंबर जो सही होगा वो सी ऑप्शन हैपनिंग बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा इस प्रश्न का। अगला प्रश्न है, भारत के किस संगठन को यूनेस्को किंग सेजोंग साक्षरता पुरस्कार 2021 प्रदान किया गया? तो ये जो प्राप्त किया गया है वो किया गया है राष्ट्रीय मुक्त विद्यालय शिक्षण शिक्षा संस्थान को। ऑप्शन नंबर पहला है इसका राइट आंसर हो जाएगा इस प्रश्न का। इसी के साथ लेंगे अगले प्रश्न को। अगला प्रश्न है, पहला स्वदेशी रूप से डिजाइन किया गया मेथेनॉल उत्पादन संयंत्र जो कि उच्च राख कोयला गैसीकरण पर आधारित है, उसकी स्थापना कहाँ की गई है? तो इसकी स्थापना हैदराबाद में किया गया है। ऑप्शन नंबर पहला ही हैदराबाद सही हो जाएगा आपका। चलिए अगला प्रश्न लेते हैं। अगले प्रश्न में है, उत्तर प्रदेश जनसंख्या नियंत्रण विधेयक 2021 के अनुसार कितने बच्चों का मान मापदंड मानकर सरकार सेवाओं में छूट प्रदान की जाएगी? तो जो सरकारी सेवाओं में छूट प्रदान की जाएगी वो छूट है दो बच्चों का। ऑप्शन नंबर बी दो बच्चे बिल्कुल राइट आंसर इस प्रश्न का हो जाएगा। और यहाँ पे 75 नंबर प्रश्न करने के बाद हम लोग 25 प्रश्नों को सॉल्व कर चुके हैं और इस 25 प्रश्न में आपके कितने प्रश्न सही बने हैं आप लोग कमेंट बॉक्स में अपने आंसर को ज़रूर बताएंगे और वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, जिससे कि आप लोग को हमेशा फ़ायदा होता रहे। चलिए मिलते हैं अगले प्रैक्टिस में, तब तक के लिए धन्यवाद।